नमस्कार दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर ईशान, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं हमारे YouTube channel being doctor official पे। उम्मीद करता हूं आप सभी लोग बढ़िया होंगे और आप सभी की प्रिपरेशन काफ़ी अच्छी चल रही हो NEET 2024 की। सो गाइज, जैसा कि आपको पता ही है NEET 24 के application form का प्रोसेस अभी लाइव है। ऐसे में गाइज कुछ चेंजेस इस बार NEET 24 में application form में एनटीए ने किए हैं। आप लोगों की प्रॉब्लम को समझते हुए, स्टूडेंट की प्रॉब्लम जो हर साल आती थी उसको प्रॉब्लम को समझते हुए कुछ चेंजेस किए हैं। उसमें जो सबसे बड़ा और सबसे अच्छा चेंज इस बार मुझे जो लगा है और आप सभी के लिए भी जो Good News है कि आप सभी जो भी रिजर्व कैटेगरी से कैंडिडेट बिलोंग करते हैं उन सभी कैंडिडेट्स को इस बार Category Certificate अपलोड नहीं करना है। जी हाँ गाइस, जो Latest Update आया है एनटीए का, ठीक है, इन्फॉर्मेशन बुकलेट में, उसके अकॉर्डिंग आप पढ़ सकते हैं। ऐसे कैंडिडेट्स जो कि EWS है ना, SC, ST या फिर OBC नॉन क्रीमी लेयर से बिलोंग करते हैं, उन कैंडिडेट्स को अभी ऑनलाइन application form में Category Certificate अपलोड नहीं करना है। ये जो सर्टिफिकेट है वो काउंसलिंग के टाइम पर आपसे जो है वेरीफाई कर लिया जाएगा, ठीक है। अब इसमें OBC, SC, ST and EWS जो कैंडिडेट्स हैं उनको ध्यान रखने वाली क्या बात है वो मैं आगे बताऊंगा, ठीक है। आप सुन लीजिएगा अच्छे से कि आप अगर आगे, अगर आपके पास अभी इस समय आपके पास सर्टिफिकेट नहीं है तो आपको क्या करना है आगे सुनिएगा, लेकिन उससे पहले मैं आपको बताता हूँ। आप ये देख सकते हैं पैराग्राफ, यहाँ पर ये चीज़ लिखी हुई है, है ना, no caste certificate to be uploaded in the online application form of NEET 24. Necessary document related to caste oblique community will be verified at the time of counseling by concerned central or state counseling authority. ठीक है, यानी काउंसलिंग के टाइम पे ये चीज़ें जो है आपसे आपके उस टाइम पे मांगी जाएगी और आपकी वेरीफाई कर ली जाएगी। अभी आपको application form के टाइम पे कास्ट या फिर Category Certificate अपलोड नहीं करना है, है ना। अच्छी बात है, क्योंकि लास्ट ईयर तक क्या हुआ करता था, Category Certificate मांगा जाता था, अब उसकी एब्सेंस में या फिर हो सकता है वो आपका एक्सपायर हो चुका होता था, तो स्टूडेंट से एक सेल्फ डिक्लेरेशन का प्रोफॉर्मा होता था, वो अपलोड करने के लिए कहा जाता था कि वो उसकी जगह अपलोड कर दीजिए, है ना। इस बार ये सारी चीज़ें हटा दी है, है ना, क्योंकि उनको पता है कि हर साल रिन्यू होता है OBC का, EWS का सर्टिफिकेट, है ना, जो अप्रैल के बाद में, एक अप्रैल के बाद में आपको बनाना होता है, है ना। तो उसको देखते हुए क्या है ना कि वो ऑप्शन ही हटा दिया है। अब वो काउंसलिंग के टाइम पे अपलोड करा जाएगा आपका और काउंसलिंग के टाइम पे आपको वेरीफाई कराना होगा। अब ऐसे कैंडिडेट जो EWS, SC, ST, OBC यानी कि रिजर्व कैटेगरी से बिलोंग करते हैं ना, तो उनको बच्चों मैं बता दूं, आप अपनी कैटेगरी अगर आपके पास सर्टिफिकेट हो या नहीं हो, है ना, अगर है तो उसको अगली बार वापस से रिन्यू तो आपको कराना ही होता है। SC एंड ST वालों को रिन्यू नहीं कराना होता है, जो एक बार बन गया होता है वही आगे आपके हर साल चलता है। लेकिन OBC, NCL and EWS certificate जो है हर साल, क्योंकि ये उनका जो है आय के बेसिस पे बनता है ना, इनकम के बेसिस पे बनता है, तो इसलिए क्या है हर साल रिन्यू होता है। एक अप्रैल के बाद आपको बना लेना है, ठीक है। अगर आपका बना हुआ नहीं है तो भी बनवाना है, अगर आपके पास बना हुआ है पहले का लास्ट ईयर का तो भी आपको एक अप्रैल के बाद वापस से नया बनवाना है, एप्लीकेशन डाल देनी है बनवाने के लिए, है ना। क्योंकि काउंसलिंग के टाइम पे आपको जो एक अप्रैल के बाद का ही मान्य होगा, है ना, उसके पहले का आपका जो है रिजेक्ट हो जाएगा, इसलिए एक अप्रैल के बाद बनाना है। साथ ही जिनके पास अभी नहीं है ना, वो भी OBC, एनसीएल या OBC से बिलोंग करते हैं तो OBC भरिए, EWS से बिलोंग करते हैं तो EWS भरिए, SC से बिलोंग करते हैं तो SC या ST से बिलोंग करते हैं तो ST भरिए, है ना। जनरल नहीं भरना है। काफ़ी सारे स्टूडेंट मुझसे कमेंट करके पूछ रहे थे कि सर मेरे पास अभी सर्टिफिकेट नहीं है तो मुझे क्या जनरल फिल कर देना है क्या, है ना। तो नहीं, आपको अपनी कैटेगरी डालनी है। अगर आपका बन जाता है सर्टिफिकेट, मतलब कि आफ्टर योर नीट एग्जामिनेशन अगर आप, या फिर 1 अप्रैल के बाद कभी भी आप बनवा लीजिए, आफ्टर योर नीट एग्जामिनेशन अगर आपका बन जाता है तो आप अपनी कैटेगरी ही फिल कीजिए। अगर ऐसा लगता है कि मुझे बनेगा, मतलब इम्पॉसिबल है कि बनना, है ना, अगर आपको लगता है कि नहीं बन पाएगा तो आप जनरल भर दीजिए। और मैं कहूँगा अगर आपका नहीं भी बन नहीं भी बन रहा होता है ना, तो भी आप अपनी कैटेगरी सेलेक्ट कर लीजिए। At the time of counselling आपके पास ये ऑप्शन होता है कि आप अपनी कैटेगरी से जनरल में शिफ्ट हो जाएं, लेकिन जनरल अगर आपने भर दिया तो जनरल से आपका OBC में शिफ्ट नहीं हो पाएगा, ये ट्रांसफर नहीं होता है, है ना। रिजर्व कैटेगरी से जनरल कैटेगरी में जरूर आप ट्रांसफर कर सकते हैं कैटेगरी को, लेकिन जनरल से OBC कैटेगरी में ट्रांसफर नहीं कर सकते हैं, इस चीज़ का ध्यान रखें। ये चीज़ मेरे को आपको बतानी थी, वो काफ़ी सारे स्टूडेंट का कमेंट भी आ रहा था, तो मैंने सोचा कि इस पर इसके रिगार्डिंग आपको मैं अपडेट दे दूँ, ठीक है। तो आई होप आप सभी को समझ में आ गया हो। फिर भी कोई डाउट रह जाता है तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, हमेशा के लिए आपके लिए ओपन रहता है कमेंट सेक्शन, उसमें मैं जरूर से रिप्लाई करता हूँ। और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, कोई भी अपडेट, कोई भी information up to your counselling, यानी काउंसलिंग के लास्ट राउंड तक मैं आपको अपडेट देता रहता हूँ, तो आप लोग प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही इस वीडियो को लाइक करके ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि सभी तक ये इन्फॉर्मेशन पहुँच सके। Thank you so much watching. फिलहाल वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए अपडेट के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद, टेक केयर।